नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, जिन लोगों ने पोलैंड में अप्लाई किया, Poland Europe में जो भी काम होता है, यूरोप में काम में समय लगता है और अभी पैंडेमिक के टाइम पर समय थोड़ा ज़्यादा लग रहा है। लेकिन एक इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अभी जो काम है ना, धीरे धीरे ही सही, लेकिन काम ज़रूर हो रहा है, स्टेप बाय स्टेप हो रहा है और मिस चल रहा है, इसकी स्पीड थोड़ी स्लो है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी जैसे मैंने पहले बोला था कि जब शुरू हो जाएगा तो हमारे ऑफिस से हर महीने रेगुलर फ्लाइट्स मिलने वाले हैं और आप बहुत जल्दी इस चीज़ को देखेंगे। अभी जैसे हमारे 15 लोगों के वर्क परमिट आए हैं और बाकी लोगों के प्रोसेस में है, हमें 15 से 20 डेज़ के अंदर दूसरे वर्क परमिट भी मिल जाएंगे। सॉफ्ट कॉपी, हार्ड कॉपी उसके बाद में आ जाएगी। और जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया, Offer Letter आया है, कंफर्मेशन आया है, सबमिशन स्लिप आई, कुछ भी आया हो, उन लोगों का भी हम नेक्स्ट मंथ में, मीन्स नेक्स्ट मंथ का मतलब नवंबर, अक्टूबर नहीं, ये तो ख़त्म हो गया महीना, नवंबर में भी उनका वीज़ा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मीन्स अभी ऐसा होगा <clears throat> कि जिन लोगों का सबमिशन हुआ उनका अक्टूबर में फ़्लाइट होगा, अक्टूबर में जिनका जिनका सबमिशन होगा उनका नवंबर में फ़्लाइट होगा, नवंबर में सबमिशन होगा उनका दिसंबर में फ़्लाइट होगा। मीन्स आपको हर महीने हमारे ऑफिस से यूरोप के लिए रेगुलर फ्लाइट्स दिखने वाले हैं और लोगों का फीडबैक भी आपको दिखने वाला है। अब यहाँ पर पॉइंट ये है कि जिसने भी, जिन लोगों ने भी पोलैंड के लिए अप्लाई किया हो, अगर उनके प्रोसेस में समय लग रहा है तो थोड़ा सा वेट करें, काम ज़रूर होगा, क्योंकि जब बाकी लोगों का हो रहा तो आप लोगों का भी होगा। यहाँ पर किसी के साथ पार्शियलिटी नहीं है, लेकिन जो समय गवर्नमेंट की तरफ से लगता है वो लगेगा, जो समय कंपनी की तरफ से लग रहा है वो लगेगा, हमारी तरफ से डिले बिल्कुल नहीं होगा, स्टेप बाय स्टेप सारा काम होगा और आपको टाइम टू टाइम अपडेट भी किया जाएगा। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ख़ास तौर से अभी जो जैसे अगर सेम कंपनी में जिसमें आपका प्रोसेस कर रहे हैं दूसरे लोगों का अगर वीज़ा लग जाता है तो फिर ये आपको भी कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि यस हमारा भी वीज़ा लग जाएगा। सो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है पोलैंड के लिए और भी दो, दूसरे देशों के लिए, लेकिन अभी इस वीडियो में मैं पोलैंड के बारे में बताऊंगा। पोलैंड में हमारे पास में जो रिक्वायरमेंट है वो कंस्ट्रक्शन हेल्पर की रिक्वायरमेंट है, फैक्ट्री वर्कर की रिक्वायरमेंट है, मशरूम पिकर की रिक्वायरमेंट है, जो कॉमन हेल्पर की प्रोफाइल्स हैं वो रिक्वायरमेंट सभी हमारे पास में हैं। जो लोग भी यूरोप में अप्लाई करने वाले हैं, पोलैंड में अप्लाई करने वाले हैं, वो लोग डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आप एक चीज़ नोटिस करना, यूरोप में बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में वैकेंसी नहीं आती है। आप अगर सोचो सौ, दो सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार की रिक्वायरमेंट आए, नहीं आती है। इसमें रिक्वायरमेंट कम कम होती है। अब वो कम कम की रिक्वायरमेंट, जैसे अगर कोई ऐसा सोचे कि उनको अप्लाई तब करेंगे जब सक्सेस दिखने लगेगी, तो दोस्तों ये गलतफहमी ये हो जाएगी कि जब आप, आप विचार करेंगे तब तक मेरे पास वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा। अगर more than requirement, more than vacancy अगर हमारे, हमारे पास एप्लीकेशंस आएंगे तो फिर उन लोगों को हमें मना करना पड़ेगा। अगर अभी अप्लाई करेंगे तो फीफो सिस्टम में उनका प्रोफाइल जैसा सीक्वेंस होगा उसके हिसाब से उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। काम सभी का होगा। अगर किसी की फाइल सबमिट हुई है, अगर किसी का सिलेक्शन कंफर्मेशन आया, Offer Letter आया, किसी का मीन्स सबमिशन स्लिप आई, कुछ भी आया, इट मीन्स कि वो कंफर्मेशन का प्रूफ है कि उनका काम होने ही वाला है। सो दोस्तों, अगर आप इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि सबका फीडबैक देखने की बात करेंगे, कर सकते हैं, लेकिन शायद उस टाइम पर आप लेट ना हो जाए, क्योंकि उस टाइम पर अगर वैकेंसी क्लोज हो जाती है तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते हैं बजाय नेक्स्ट वैकेंसी का वेट करने के लिए। और अगर आप डेफिनेटली पोलैंड जाने वाले हैं तो आप हमारे ऑफिस में कभी भी आके जो वैकेंसीज हैं उनमें अप्लाई कर सकते हैं। और एक दूसरा तरीका ये भी है कि आप ओपन भी अप्लाई कर सकते हैं। ओपन अप्लाई करने का मतलब ऐसा होता है, हमारे पास में भी कंस्ट्रक्शन का है, मशरूम का, फैक्ट्री वर्कर है, इन प्रोफाइल्स के अलावा अगर आपको दूसरी प्रोफाइल में भी इंटरेस्ट है, आप एग्रीमेंट करें, प्रोसेस करें, और जैसे कुछ मैचिंग होता है उसमें हम आपकी प्रोफाइल को पुट कर सकते हैं। जैसे बीच में स्वीट फैक्ट्री की रिक्वायरमेंट आई थी, बीच में एक बार रेस्टोरेंट की रिक्वायरमेंट आई थी, होटल की रिक्वायरमेंट आई थी, जिसमें मॉल की रिक्वायरमेंट आई थी, ये वैकेंसी कभी कभी आती है। पिज़्ज़ा हेल्पर के लिए रिक्वायरमेंट आई थी। तो जो कभी कभी रिक्वायरमेंट्स आती हैं उन रिक्वायरमेंट्स में उन लोगों को पुट किया जाता है जो हमारे पास में इस पर रहते हैं, पहले से होते हैं, जो पहले से हैं, क्यू में हैं, उनको डेफिनेटली हम प्रोसेस कर सकते हैं। तो कोई भी कैंडिडेट जो यूरोप जाने वाला है और अगर उसको हेल्प इन जो प्रोफाइल्स मैंने बताया, हेल्पर में कंस्ट्रक्शन हेल्पर हो, मशरूम पिकर हो या फिर फैक्ट्री वर्कर हो, इनमें जाना है या इनके अलावा कुछ और दूसरी प्रोफाइल में भी ट्राई करना है तो अपने डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस को कर सकते हैं और उसके बाद उनके प्रोसेस को हम पुट कर देंगे। फीफो सिस्टम से जो भी काम होगा वो हम उनको शेयर करते जाएंगे। काम ज़रूर होगा, अगर उनकी फाइल सबमिट है और वहाँ पर शॉर्टलिस्ट होती है तो डेफिनेटली काम ज़रूर होगा, इसमें वेट करना पड़ सकता है। समय की बात करें, वैसे हमारे पास चार से पाँच महीने का समय लगता है, लेकिन अभी ये समय थोड़ा ज़्यादा भी हो रहा है, पाँच छः महीने भी हो रहा, सात महीने भी हो रहा, कुछ कुछ लोगों का आठ महीने में हो सकता है, लेकिन काम होगा ये हंड्रेड परसेंट एश्योर है। <clears throat> क्योंकि अगर एक कंपनी में आपका आपके साथ में किसी का काम होगा तो जब दूसरे का हो सकता है तो आपका भी होगा। मेन चीज़ ये है कि प्रोसेस चालू है और काम शुरू हो चुका है। अभी तक मैंने इस इतना डिटेल पे फोकस नहीं किया था आप लोगों को बताने के लिए, लेकिन अभी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि <coughs> मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आने वाले टाइम पर एक ऐसा वॉल्यूम आएगा कि हमें फिर लोगों को मना करना पड़ेगा। इसलिए जो लोग पहले से हमारे पास में आएंगे उनको डेफिनेटली फिफो बेस फीफो सिस्टम से उनको पहले ही प्रायोरिटी मिलेगी। जिन लोगों के Offer लेटर्स नहीं आए हैं उनके Offer लेटर्स भी आएंगे या सबमिशन स्लिप आएगी या सिलेक्शन कंफर्मेशन आ जाएगा। और जैसे मान लीजिए जिन लोगों ने अगस्त से पहले अप्लाई किया होगा उन लोगों का अक्टूबर में डेफिनेटली आ जाएगा, जिनका अगस्त में किया गया होगा उनका अक्टूबर में भी आ सकता है, नहीं तो नवंबर में आ जाएगा। और उसके बाद अभी जो करेंगे उसके बाद जो जो सीक्वेंस रहेगी उसके हिसाब से हो जाएगा। अभी का जो वेटिंग है वो कम है, लेकिन जब कोई अगर दो महीने के बाद अप्लाई करेगा तो यही प्रोसेसिंग टाइम पाँच छः महीने की, चार पाँच महीने की जगह छः सात महीने मैं ऑफिशियली कंफर्म करूँगा, क्योंकि हमारे पास जो प्रोसेसिंग टाइम होगा हम उसी हिसाब से कमिट कर पाएंगे।
काम होगा ये डेफिनेटली है, लेकिन इसमें वेटिंग का टाइम है ना, वो एज पर द हमारा जो सीक्वेंस है, फीफो सिस्टम है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जैसे पहले दस लोगों का हो गया, दूसरे दस का उसके बाद आएगा, पचास नंबर वाले का चौथे नंबर पे आएगा, पाँचवें नंबर पे आएगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सभी लोगों को समझनी पड़ेगी। अब क्राइटेरिया क्या होता है पोलैंड के लिए? पोलैंड में पांच क्राइटेरिया होते हैं। पहला क्राइटेरिया, पासपोर्ट में डेढ़ साल की वैलिडिटी होना चाहिए, अठारह महीने की वैलिडिटी, मेडिकली फिट होना चाहिए, बीस साल से लेकर तैंतालीस साल के बीच में होना चाहिए, लेकिन अगर बीस से चालीस साल के बीच में होगा तो ज़्यादा बेटर होगा। और अगर हमें सिलेक्शन कंफर्मेशन एक प्रायोरिटी वाली बात करें, एक जो प्रेफरेंस की बात करें, तो पच्चीस साल से पैंतीस साल को बीच को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, लेकिन बीस से चालीस चालीस साल के बीच में होता है। थर्ड पीसीसी, पीसीसी चौथे नंबर का पीसीसी होना चाहिए, police clearance certificate, medical fit होना चाहिए और इंग्लिश आना कंपलसरी है। इसमें क्वालिफिकेशन कंपलसरी नहीं है, क्वालिफिकेशन वैसे दस मानी मांगी जाती है, लेकिन दस नहीं है तो भी उनको किसी न किसी प्रोसेस में पुट किया जा सकता है। लेकिन अगर टेंथ पास है तो डेफिनेटली उनको एक <coughs> मिस पहले से कंफर्मेशन जैसा हो जाता है कि उनका काम हो जाएगा। सो, दोस्तों, इसमें क्वालिफिकेशन इतना मैटर नहीं करता है। मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोई भी कैंडिडेट इन पांच क्राइटेरिया में, जिसमें वैलिडिटी पासपोर्ट की, medically fit, age limit, police clearance certificate और इसमें से इंग्लिश आना, ये पांचों चीज़ें अगर उनको आती हैं तो डेफिनेटली वो अप्लाई कर सकते हैं, वो एलिजिबल हैं इसमें पोलैंड में जाने के लिए। अब यहाँ पर एक पॉइंट मैं आपको बोलना चाहूँगा, ये जो हमने पहले फील किया कि एक्चुअली पहले तीन लाख से चार लाख के बीच में स्टेटमेंट पर फोकस करते थे, अभी वीएफएस ने थोड़ा फोकस बढ़ा दिया, अभी चार पाँच छः लाख के ऊपर जाते हैं, लगभग पाँच से छः लाख का बैलेंस मेंटेन करना होता। तो जो लोग भी पोलैंड में अप्लाई करने वाले हैं वो लोग अगर वो बैलेंस मेंटेन कर सकते हैं, शुरू का जो इनिशियल अमाउंट पे करते हैं वो उनको इंटरेस्ट पे ना लेना पड़ा हो, क्योंकि कई लोग मुझे इस चीज़ के लिए बोलते हैं सर मैंने वो पैसा इंटरेस्ट पे लिया था, मैंने अप्लाई किया वीज़ा के लिए, Offer Letter के लिए, सिलेक्शन के लिए, तो वो हमारा इंटरेस्ट बढ़ रहा है। दोस्तों यहाँ पर जो प्रोसेसिंग टाइम है वो तो लगेगा, इसलिए ये पहले से क्लियर कट मैसेज है आप लोगों को, जो लोग भी जिनको फाइनेंशियली प्रॉब्लम है पहले वो उसको अरेंज करें फिर अप्लाई करें, क्योंकि वीएफएस में सबमिशन हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती कि वीज़ा मिल ही जाएगा। और अगर किसी ने अप्लाई किया, जिसने किसी ने पैसा उठा के इंटरेस्ट पर उठाया और फिर स्टेटमेंट मेंटेन करने के लिए रखा, इंटरेस्ट भी पे किया, बाद में पता चला कि उनका वीएफएस सबमिशन क्लियर नहीं हुआ। जब वीएफएस सबमिशन क्लियर नहीं हुआ तो भी उनको इंटरेस्ट का पैसा पे करना पड़ा, रिजल्ट भी नहीं मिला। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो अगर इस तरीके से उनके फाइनेंशियल कैलकुलेशंस हैं तो शायद उनको मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि वो अप्लाई करें। लेकिन अगर कोई जो लोग मेंटेन कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, वो लोग डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। स्टेटमेंट तीन महीने की चाहिए रहती है, तो उनके पास बैलेंस तीन महीने से ज़्यादा का होना चाहिए। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मैं अगर कोई कैंडिडेट ने आ, के पास आ, अभी उसके अकाउंट में एक लाख रुपए भी नहीं है, पचास हज़ार भी नहीं है मान लीजिए, और अगर उनको अप्लाई करना है तो वो अभी अप्लाई करेंगे मान लीजिए, प्रोसेसिंग में टाइम तो लगेगा नो डाउट, Offer Letter के बाद से लेकर वीएफएस सबमिशन तक तीन महीने जैसा तो लग जाता है उनको। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा जब भी अप्लाई करो उस दिन ही पेमेंट अकाउंट में डाल दो। और मान लीजिए दस तारीख को उन्होंने पेमेंट डाला दस तारीख के बाद आप स्टेटमेंट निकालेंगे पंद्रह तारीख के बाद से, लेकिन बीच में आप कुछ ट्रांजैक्शंस करेंगे, दस को भी करेंगे, ग्यारह को भी करेंगे, बारह को भी करेंगे, पंद्रह तारीख को जब तीन चार ट्रांजैक्शंस निकल जाएंगे तो आप जब स्टेटमेंट, वैसे आप सेकंड ट्रांजैक्शन पे भी कर सकते हो, बट सेफर साइड तीन चार ट्रांजैक्शन कर लो कोई से भी छोटी मोटी, उसके बाद जब आप स्टेटमेंट निकालोगे तो आपका ओपनिंग बैलेंस काफ़ी अच्छा होगा। और ओपनिंग बैलेंस अच्छा होता है वो एक गारंटी हो जाती है कि फाइनेंशियली स्ट्रांग हो। कई बार गलती कैसी होती है कि अगर बैंक स्टेटमेंट हमने तीन महीने की लगाई, लेकिन पता चला कि एक तारीख से पहले अकाउंट में फिफ्टी थाउजेंड था और दो तारीख को पाँच लाख हो गए, वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है। और पैसा भी जो सबमिट करना है वो आपको फैमिली मेम्बर्स, ब्लड रिलेशन वालों के अकाउंट से ही करवाना होगा। लेकिन अगर आप ऐसी एक्सरसाइज करते हैं कि अप्लाई करने के तुरंत बाद में अगर पहले अपने अकाउंट में बैलेंस मेंटेन कर लेते हैं और स्टेटमेंट का पीरियड आपके जो अमाउंट डालने के बाद का है तो आपको चैलेंज नहीं आएगा। मीन्स आपकी स्टेटमेंट में ओपनिंग बैलेंस बड़ा होगा, उसके बाद छोटे मोटे ट्रांजेक्शन्स करते रहो और जब तीन महीने का, साढ़े तीन महीने का स्टेटमेंट लगाओगे ना तो उसके बाद आपकी प्रोफाइल काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगी और उसमें से अपने को अलग से रीजंस दिखाने नहीं पड़ेंगे। ये एक सबसे बड़ा फोकस है स्टेटमेंट के ऊपर भी। डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर मैं आपको गारंटी देता हूँ कि डॉक्यूमेंटेशन बहुत ही बेहतरीन तरीके से की जाएगी। डॉक्यूमेंटेशन में कोई भी स्टेप हम नहीं छोड़ेंगे और पूरी कोशिश रहेगी कि जो भी बंदा अप्लाई करे उसको हम ट्रेनिंग भी देते हैं। इसमें वीएफएस में जाने से पहले ट्रेनिंग भी देंगे, ट्रेनिंग के बाद उनका प्रोसेस कंप्लीट होगा, उसके बाद ही उनको वीएफएस में भेजा जाएगा। मीन्स उनको फुली ट्रेन करेंगे ताकि उनका सबमिशन अच्छा हो, परफेक्टली हो और वीज़ा स्टैंपिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा हों, पूरे पूरे चांसेस हों। ये हमारा फोकस रहेगा। इसमें कैंडिडेट को सिर्फ ये करना होगा, जो इंस्ट्रक्शंस हम दें उसको फॉलो करना होगा। खास तौर से फाइनेंस के ऊपर बहुत ज़रूरी है और उसमें समय लगेगा, समय समय जितना भी लगेगा, मीन्स ऐसा नहीं है कि अनसर्टेन एक साल का दो साल लग जाएगा, ऐसा नहीं है। लेकिन चार से पाँच महीने का टाइम दिया तो पाँच छः सात महीने भी हो सकते हैं, कुछ कुछ लोगों का आठ महीने भी हो सकता है, लेकिन प्रोसेस चलती रहेगी। ऐसा नहीं है कि मतलब किसी का काम अटका हुआ है बहुत अटका अटक जाएगा, नहीं, बिल्कुल। इसमें क्या है कि अगर मान लीजिए कभी अपॉइंटमेंट हमें लेट मिल रहा, कभी कभी ऐसा होता है कि अपॉइंटमेंट का स्लॉट ही नहीं मिलता है, कभी कभी डॉक्यूमेंट आने में लेट हो जाता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो प्रोसेस को अफेक्ट कर देती है। इसलिए समय के लिए थोड़ा ओपन रहना पड़ेगा और काम होगा इसकी गारंटी होगी। आप अगर जेन्युइन तरीके से काम करोगे, थोड़ा समय एक्स्ट्रा लगता है ना, तो वो आपको वेट करना फ़ायदेमंद होगा, बजाय इसके कि अगर आपने कहीं पे अप्लाई किया फिर दोबारा अप्लाई किया, वहाँ नहीं हुआ, तीसरी जगह अप्लाई किया, तो वो टाइम बिल्कुल बिना मतलब का वेस्ट हो जाएगा। और यहाँ पर टाइम इन्वेस्ट होगा, आपने टाइम यूटिलाइज किया तो आपका रिजल्ट ज़रूर आएगा। समय लगता है लेकिन रिजल्ट ज़रूर आएगा। सपोज कीजिए किसी का सबमिशन हुआ और उनका वीज़ा अगर एक बार में रिफ्यूज होता है, हम उनको रीअपील करवाएंगे, तैयार करेंगे, जो रिक्वायरमेंट रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे उसकी भी तैयारी कराएंगे। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पर हम फोकस करते हैं कि वीज़ा स्टैंपिंग होना ही चाहिए।
मतलब ए टू जेड आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी आप वी एफ एस में जाने से पहले और पूरी प्रोसेस के बीच में कब कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए वो सारी डॉक्यूमेंट की इन्फॉर्मेशन आपको पहले से मिलती रहेगी कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट कब तैयार करना है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कोई भी कैंडिडेट जो डबल डोज वैक्सीनेट होना वही इसमें अप्लाई करना है, या फिर मान लीजिए सिंगल डोज वैक्सीनेट है लेकिन डब्ल्यू पी आने तक उनकी दोनों वैक्सीन हो जानी चाहिए, दोनों डोज हो जानी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Marksheet अगर कोई 10th पास है, 12th पास है, ग्रेजुएट है, उसकी Marksheet एफएसटार भी हो जानी चाहिए और सबको पीसीसी करना पड़ता है। सारी इन्फॉर्मेशन जब कैंडिडेट अप्लाई करेगा उसको हम डे वन पे ही सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर देंगे। और ये चीज़ अब हम एग्रीमेंट में भी पुट करने वाले हैं, जिसमें ए टू जेड अभी एग्रीमेंट का फॉर्मेट भी थोड़ा सा चेंज करने वाले हैं, मॉडिफाई करने वाले हैं और कई नई चीज़ें भी उसमें ऐड करने वाले हैं जो कैंडिडेट को क्लियरिटी और अच्छी तरीके से देंगे कि उनका प्रोसेस कैसे होने वाला है और उनका प्रोसेस होने ही वाला है, ये भरोसा उनको ज़्यादा हो जाएगा। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है क्योंकि पेशेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पॉजिटिविटी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अल्टीमेटली वीएफएस में आपको ही जाना है, हम नहीं जा सकते हैं, आपको ही जाना है, प्रेजेंट भी आपको ही करना है। सो दोस्तों, जो लोग भी अप्लाई करने वाले हैं, चाहे मेल हो या फीमेल, दोनों टाइप के लोग हमारे ऑफिस में आ सकते हैं। इंडिया के किसी भी कोने से हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते 5 क्राइटेरिया और बजट, ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए। सपोर्ट हमारे तरफ से पूरा मिलेगा, हर एक स्टेज पर सपोर्ट मिलेगा। पेशेंस होना चाहिए, बजट होना चाहिए और पोलैंड जाने की लगन, इंटरेस्ट होना चाहिए और एक जुनून भी होना चाहिए। दोस्तों, वीडियो कैसे लगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।